हेलो बच्चो आज हम कलर करने वाले हैं एन को जो शुगर को ले कर जा रही है तो चलिए आप भी मेरे साथ कीजिए तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर स्काई को ब्लू कर देती हूँ तो हम को ब्लू कर देते हैं सबसे पहले चमक वाला ब्लू कलर है मुझे यह नहीं फिल करना मैं दूसरा वाला देख ठीक है यह वाला बेटर है यह मुझे अच्छा लगा यह ब्लू कलर स्काइब्लू तो इसे मैं पूरे स्काइब में फील कर देती हूँ यह हमारा स्काइब्लू हो चुका जो यहाँ पर जो हमें बादल दिख रहे है उसे थोड़ा डाग कर देती हूँ ओके यह भी बहुत अच्छा लग रहा है अब मैं जो एन के बाद शूगर है उस शूगर को भी ड्रा करती हूँ तो मैं उसके लिए कुछ अलग से कलर करती हूँ देखिए मुझे अच्छा लगा यह वाला मैं यहाँ पर शूगर को ड्रा कर दिया है अब मैं एन को ड्रा करूंगी एन को पेंट करूंगी तो ठीक है मैं एन के लिए रेट कलर से एन को पेंट करती हूँ वहाँ पर मैं दो तीन कलर डालूंगी एक ओरेंज बाट में एलो और रेड़ वाला और ओरेंज ऐसे मैंने एंड को पेंट कर दिया अब रह गया ग्रीन ग्रास तो चलिए हम ग्रीन ग्रास भी कर देते हैं और सबसे लास्ट में यहां पर जो स्टोन है पत्थर है उस पत्थर को भी हम कलर कर देते हैं तो पत्थर के लिए मैं यहां पर थोड़ा मुझे ब्राउंडिश कलर चाहिए तो मैं इस तरह से इसको ड्रा करूंगी देखिए और दूसरे पत्थर को मैं दूसरे कलर से ड्रा कर हो गई पेंटिंग तो आपको कैसे लगी बच्चो मुझे जरूर बताना और वीडियो को लाइक करना ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और चाइनल पे आप लोग अगर नए हो तो चाइनल को रेड़ वाली बटन जो है उसे सास्क्राइब बटन को प्रेस कर दो बाई हम मिलते ह और नेक्स वीडियो में